नमस्कार आर्माइन टीवी पर स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ कुलदीप सिंग पठानिया उत्रा खंड से इस्वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें यहाँ पंचायद चुनावों की तारीकों का एलान हो चुका है इस तरियर जो चुनाव होने हैं उनको लेकर चुनाव आयोग ने राज़र चुनाव आयोग ने दरसल परस्तावित कारिक्रम जो है वो बेजा था मुक्चे मंत्री के पास वहाँ से हरी चंडी मिल चुकी है अब आपको बता दे क्या कुछ कारिक्रम रहेगा पंचायद चुनावों का जिसमें की ग्राम पंचायद ब्लॉक समिती के चुनाव और जिला परिश्ट के चुनाव शामिल होंगे तीन चरणों में दरसल ये पूरे चुनाव होने हैं 16, 11 और 6 अक्तूबर को ये चुनाव संपन होंगे 21 अक्तूबर को वोटों की गिनती की जाएगी 20 से 24 सितंबर तक नमांकन दाखिल होंगे हाला कि ये भी पता दे कि हरी दौर जिले में ये चुनाव नहीं होंगे हाई कोट ने कहा था कि 30 नमबर से पहले पहले ये चुनाव संपन करवायए जाएं उसके आपस से ही आयोक के राजे निर्वाचन आयोक के अध्यक्ष है ये फिर निर्वाचन आयोक थैं चुन्द शेखर भट उन्होंने सभी जिल अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये समझी थी कि पूरी तयारियां हो चुकी हैं, पूरी तयारियों की समिक्षा की गई थी और ये भी माना चा रहा था चूकि मौंसुन सीजन अभी जारी है ऐसे में सभी जिलों में एक साथ चुनाव क्या करवाए जा सकते हैं और यही वज़े रही क्योंकि कई जगे आपदा आई हुई हैं ऐसे में तीन डेट्स रखी गई हैं चुनावों की 6 अक्तूबर, 11 अक्तूबर और 16 अक्तूबर तो बागी अपडेट्स के लिए भी आप बने रही है आरनाइन टीवी के साथ